नमस्कार सभी पसूपालिक भाईयों को मनीस्तरड की तरप से बहुत बहुत सवागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर सवागत करता हूँ आपका और जो पसूपालिक भाईयों आज मारी इस वीडियो को पहली वार देख पार है वो आपके अपने इस चैनल को सबस्क्र सब्सक्राइब करें पास लगे बेल आइकन को भी प्रेश जरूर करें तांकि आने वाली सभी नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन है वह अब तक सबसे पहले पहुंचे आज की जो यह वीडियो कवर करने लिए पहुंचे हैं पवंदी भाई के फारम पर आगे की जो और अपने कॉंटेक्ट नंबर थान में 752 चुपन नोशो बीस ठीक है और आज की वीडियो में कितनी गाई दिखा रहे हो जी आज की वीडियो में 9 गाई है उसमें से 3 गाई बिकी हुई है तीन बिकी हुई है छे बिक्री वाली है वैसे तो 12-15 गाई है अभी उनकी वीडि कोई भाई किसी वक्त विजिट कर सकते हैं तो आज की वीडियो में शुरुआती प्राइज क्या रहने वाला है आज की वीडियो में मतलब 65 से 65 रुपे से शुरुआत है एक लाख पांच रुपए तक ट्रांसपोर्ट रांसपोर्ट कुछ है गायों का आज साथ बताएंग ठीक है जी तो कुछ गाय का है जो साथ में भी बताएंगे और बाकी का अलग मेटर तक का बता देंगे तो अगर कोई गाय खरीदने आता है तो कितना एक रेट मान किया जी क्याँ कि मतलब की लगबाग है पैणte 57-65 से लेके वह ब्रीड के उपर है कैसी प्रीड ले रहे हैं थोड़ी मेडियम होती है बच्चरी मतलब साथ 15 में भी मिल जाती है क्यों अब हैवी बच्चरी लेतेए 75-85 से तो मान के ही चलें सहीं जैसे अपने पीछे बच्चरी खि सबसे पहले नमबर पर बच्डी दिखा रही हो जी यह वीडियो में सबसे बड़ी और टॉप क्लास की बच्डी नगीना ही बोल सकते हो जिसको ठीक है क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी अच्छा प्यों प्रेड में हैं हाइट लेंथ देख सकते हो काफी अच्छी हाइट है और यह बच्डी दिखाने का मतलब यह वैसे तो सेल हुई हुई है यह गुजरात के लिए जाएगी इसका दिखाने का परफ़स यह है क्यों अपने पिछली वीडियो में यह कच्छी दिखाई थी और उस वीडियो और आज का डिफरेंस पता चल जाएगा दस दिन हुए पीछे और बीस दिन कच्छी थी अभी दस दिन का समय बाकिया दस बारा दिन ले जाएगी मतलब तारीक के इसाब से दस दिन पड़े है कोई दो चार्फ दिन उपर ले जाए तो उपर भी ले जा सकती है ठीक है बाकी क्वालिटी आप देख कर सकते हो हाई लैंध अडर की काफी अच्छी है जी सही है और ब्लैक आंचल लगा हुआ है लोगों का यह माना है भी काले आंचल में जल्दी से कोई बीमारी नहीं आती मैस्टाइटिस बगएरा बहुत कम चांस होता है ठीक है और पछिडी हर तरह से प्रफेक्ट थन भी काफी सोलीड थन लगा हुआ है अभी तो गया दस दिन पड़े हैं काफी बड़ी अग्रोष करेगा जी अटर तो यह किस रेट में दी है यह दी है एक लाग पांच यह रुपे की ठीक है एक लाग पांच यह रुपे की ब्रीड का पैसा है जी जैसी ब्रीड है ब्रीड के हिसाब से पैसा है गुजरात जा इन गायों में दिये सिस्टम रहता है जितना अखवाद उतना निकल जाएगा किसी तरह की बचडी में आइट वाई जिफ और बिल्कुल ही शांस सवाग की है ठीक है यह देखो जी आप जी और इस से आगे एक और गाय दिखा रहे हो जी यह फश्ट ब्यांत में बचडी और म कोई टाइम नहीं लगा टाइम टाइम में बारा गंटे हुए है दोई कोई भी भाई आके दो टाइन टीन टाइम करके ले जा सकता है यह देखो जी पांच बज के तरफारारीस मिनिट का टाइम पांच बज अपनी मिल्किंग स्टार्ट होती है और कोई 15-20 मिन देर हो मतलब इससे भी बड़िया अडल देखेगा क्यों अभी खीस से खाली है पांच मां च्छटा दिन है आज ब्याई को पांच से छे दिन और जो पक्का दूद है कांटे के तोल का अठारा लेटर बिलकुल ठंडा दूद तयार है वैसे बीस बोल दें जागवाला पर अठारा लेटर ठंडा दूद प्यारा इसके नीचे लेचल बच्छी में ही 24-25 लेटर दूद बढ़े राम से देखी हाइट लेंध तरह से प्रफेक्ट है जी और बच्छा के है साथ में इसके मेल काफ है बच्छड है यह बड़ा हां जी फेस क्वाल्टी देख सकते हो बच्छी की और अब दांत भी दिखा देदेगा यह देखो जी यह देख सकते हैं नीच जी बिलकुल जैनियन चार दांत है ठीक है जी सब कीमत इस गाई की कीमत इसकी देने लेड़े जाई की रेट है सेवेटी बच्छी अरफे में पहुंच कर देंगे गर 500 किलोमेटर के दारह है ठीक इसका बिलकुल ठंडा त्यार है और कम दिखाती है पर दूद 20 लेटर बिलकुल ठंडा तयार है यह कितने दिन की हो गई 12-13 दिन की हो गई आगरा से 15 दिन की ही माने कोई पी चलो एक दो दिन उपत नीचे जो कोई बड़ी बात नहीं है 15 दिन की मान के लिए वह बीचे फी तक हाइट लेंद आप देखके चेक कर सकते हो हाइट से ज्यादा दो लेंद और बहुत शांदार है और बिल्कुल शांसो बाद की तो पवंदी बाइक कीमत इसकी इसका जी बिल्कुल एक ही रेट है फाइनल सा 68 अपए की पहुंच कर देंगे ठीक है अड़ पहुंच हो इससे आगे एक और गाई दिखा रहे हो यह बाइसाब प्राश ब्रेड में है ठीक है ताजी ब्याई की साथ आठ दिन की ब्याई है अपते की मान के चलो और बिल्कुल थंडा दूद 20 लिटर दूद तयार है अब मोके पर 20 लिटर करगी तयार है पीछे गीर क्रोस में बच करके लिए जा सकता है दोरा मुठिया थन लगा हुआ है हाइट लेंथ बजन दार है अच्छी गाया बिल्कुल शाम सबाव की है बाकि क्रोस ब्रीड में तो बढ़ेगी दूद दूद तो अभी बढ़ेगी 20 लेटर भी बहुत होता है जी क्रोस ब्रीड में बढ़ने को किल अच्छी बढ़ेगी बावद यहां का सतर यहां का सतर अच्छी बच्डी है जिसको बोलते हैं वह बच्डी भी दिखा दो ठीक है साथ वे बच्डी है यह वाली है और इससे आगे एक और क्रोस ब्रीड की गाये क्रोस ब्रीड में काफी अच्छी बच्डी है दूसरे ब्यांत की है सेकें ताइट लेंथ देख सकते हो काफी बड़ी हाइट लेंथ की है और ठण बहुत शांदाव लगा हुए है शायो हम लोगोद एच एफ का क्रोस है और सबसे बड़ी बात है जी बिलकुल शांसो हैं तो 30 लेटर लोगों वाला बोलना है तो बड़े रांसे 24 पच्छी लेटर दूद देगी ठीक है 24 ब्रीड में 20 से 25 लेटर दूद बहुत होता है वैसे तो 20 ही बहुत होता है बड़ी गाए होती है हाइट लेंद वाली थोड़ा सा एच एफ का ज्यादा क्रोस होता है तो